हेलो इस्टुडेंट वेलकम तो जोती सिने सेकंडरी स्कूल अब हम नेक्स टॉपिक नॉर्मलता की बात करेंगे नॉर्मलता आपने क्या होती है कि एक लीटर विलियन में उपस्तित विले के ग्राम तुल्यान की भारों की संख्या उस विलियन की नॉर्मलता कहलाती है अथार्थ एक लीटर एक लीटर विलियन में उपस्तित विले पदार्थ के ग्राम तुल्यान की भारों की संख्या या ग्राम तुल्यान की भारों की संख्या उस विलियन की नॉर्मलता कहलाती है नॉर्मलता को कैपिटल एन से प्रदाशित किया जाता है नॉर्मलता को कैपिटल एन से प्रदाशित किया जाता है प्रदेशित किया जाता है तो यहां हम देखेंगे एक लीटर विलियन में उपस्तित विलेपदार्थ के ग्राम तुल्यां की भारों की सिंख्या उस विलियन की नौर्मलता कहलाती है नौर्मलता को कैपिटल N से प्रदेशित किया जाता है अथार्थ नौर्मलता बरावर विले पदार्थ के ग्राम तुल्यांग की बाहरों की संख्या बटे विलियन का आइतन लीटर में तो विले पदार्थ के ग्राम तुल्यांग की बाहर या बाहरों की संख्या आप दोनों चीज़े लेख सकते हैं ग्राम तुल्यांग की बाहर या बाहरों की संख्या बटे विलियन का आइतन यह हमारे पास आइतन जो होगा वो लीटर में होगा अब यहां से हम बात कर लेते हैं इसे पदार्थ के ग्राम तुल्यांग की बाहर बराबर तो विल्य पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटे, विले पदार्थ का तुल्यांग की भार, तो विले पदार्थ, विले पदार्थ की ग्राम में मात्रा, ग्राम में मात्रा बटे, विले पदार्थ का तुल्यांग की भार, यहाँ हम देखते हैं विले पदार्थ की ग्राम में मात्रा, विले पदार्थ की ग्राम तुल्यांग की भार बरावर, विले पदार्थ की ग्राम में मात्रा, बटे विले पदार्थ का तुल्यांग की भार, समीकरण दो, समीकरण, दो कावान, समीकरण, एक में रखने पर, जैसी हमने रखा, तो नॉर्मल्ता क्या हो जाएगी भई, नौर्मलता मराबर विल्यपदार्थ की ग्राम में मात्रा पट्टे विल्यपदार्थ का तुल्यांग की बहर इंटू विल्यान का आयतन लीटर में विल्यान का आयतन यह आपका किसम होगा वही लीटर में यहां हमने देखर नौर्मलता बराबर क्या होगी विल्यपदार्थ की ग्राम में मात्रा बटे विल्यपदार्थ का तुल्यांग की बहर इंटू विल्यान का आयतन लीटर में अब यहां हमने माना माना विल्यपदार्थ की ग्राम में मात्रा इसे हमने WB से रिपेजन कर दिया विले पदार्थ का तुल्यांग की बहार विले पदार्थ का तुल्यांग की बहार इसे हमने E A से प्रदक्सित कर दिया Next विले अन का आयतन विले अन का आयतन इसे हमने V लीटर से प्रदक्सित कर दिया तो यह सारी जो ट्रम्प से हम उपर रख देंगे तो यहां से तो नॉर्मलता N बरावर विले पदार्थ की ग्राम में मात्रा हमारे पास में क्या है W भी है बटे विले पदार्थ का तुल्यांग की बहार E A है इन्टू विलियन का इतन लीटर में तो यह हमारे पास में V लीटर है तो यह हमारे पास उत्रनिकल क्या गया नॉर्मलता बरावर यदि लीटर को हमें ML में चेंज करेंगे यहां ML होगा तो उपर एक हजार से हमें क्या करना पड़ेगा मल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो W बटे E A इन्टू V ML तो उपर कितना वाजाएगा एक हजार तो यह हमारे पास उत्रनिकल के नॉर्मलता का आजाएगा यहां से हम एक क्वेश्चन और देख लेते हैं तो यहां क्वेश्चन की बाद कर लेते हैं सबसे पहरे थोड़ा प्वेश्चन और देख लेता हैं कि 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 36.5 ग्रामाच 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 को जल में गोल कर 500 ml विलियन बनाया जाता है नौर्मलता ग्यात कीजिए हमार पास क्वेश्चन दे रखा है 58.5 ग्राम एने सील को जल में घोल कर 500 ml विलियन बनाया जाता है नौर्मलता ग्यात कीजिए तो हम यहां सबसे पहले जो हमें दे रखा वो लिक देंगे यहां बात करते हैं 58.5 ग्राम एनेसील हतार्थ यह एनेसील हमारे पास यहां क्या है विले पदार्थ है और जल में गोल कर पांच से मेल विलियन मना जाता है तो विलियन हमारे पास कितना है पांच से मेल है तो यहां विले पदार्थ विले पदार्थ हमारे पास NACL है की मात्रा W बरावर 58.5 ग्राम देन उसके बाद में हमारे पास विलियन कितना है 500 ml है तो विलियन V ml में है 500 ml अब यहां हमारे पास मैं NACL तो सबसे पहले NACL का तुल्यां के भार निकालेंगे और हमाँ पता है इसके लिए अनुभार निकालते हैं पहले NACL का अनुभार हमें पता है NACL NACL प्लस CL का 35.5 दोनों मिलकर हमारे पास होगे 58.5 अथात इनका अनुभार निकलके 58.5 आ रहा है यहां हम जैसे ही इसे जब यह डिजॉल होगा यह अपने आयंस के रूप में कनवर्ट होगा तो NACL हमेंसा NACL में कनवर्ट होता है अथार्त इसकी स्वज़क्ता च्छारगता का मान एक होता है अतय अनुभार में जब च्छारगता का मान देते हैं तो तुल्ने आंकी बहार निकलके आता है तो यहां हमें पता है इनकी च्छारगता का मान कितना एक है तो यहां से हम एक का जैसे इसमें भाग देंगे तो यह इमान निकलके आएगा इसलिए यह इमान का मान आजाएगा तुल्ने आंकी बहार माना जाएगा कि अधे कि नॉर्मल तैन व्राबर डबलू वी बटे ये इंटू वी हमारे पास किसमें है सारी चीजें हम इसमें पुट हव से किपना हैंkę कि अट्थमं पॉइंट फाइब सब्सक्राइब की भाहर भी कितना है हमारे पास में यह हमारे पास में कितना निकल के आ रहा है 58.5 निकल के आएगा क्योंकि हमें पता है यहां तुल्यांग की वहार एनेसील 58.5 बटे एक अथार्थ 58.5 क्योंकि इनकी जो चार्गता है एनेसील की एक होती है ठीक है यहां से यह का मान कितना है 58.5 इंटू वी का मान कितना है 500 इंटू पर कर दिया हमने हजार यहां से 2-0 से 2-0 कट गई और यहां 1000 बटे 500 अथार्थ एन बरावर हमारे पास आ गया दो अथार्थ नॉर्मलता हमें 2-N प्राप्त हुई तो यहां से आपने देखा होगा पहले कुश्चने और एक बार देख लेते हैं 58.5 gram NaCl को जल में गोल कर 50 ml wilien बना जाता है normal तक ह्याद किजिए wilien पदार्थ हमारे पास NaCl है इसकी मात्रा कितनी है 58.5 gram wilien हमारे पास में जल है जिसकी मात्रा हमारे पास में 500 ml है तो NaCl का अनुबार कितना होता है, Na का 23, Cl का 35.5, दोनों का अगर एड करते हैं तो 58.5 निकल के आता है, यहां से हमें पता है कि जब NaCl को हम कहीं डिजॉल्व करते हैं जल्वें, तो हमें पता है कि यह Na Plus और Cl Minus में Convert होता है, अतारत इसकी जो छारगता का मान होता है, यहां हम जब तुल्यांग की बाहर निकालते हैं, तो अनुबार बटे उसकी चारगता होती है, तो यहां चारगता एक है, तो यहां तुल्यांग की बाहर का मान भी 58.5 निकल के आएगा, तो यहां से हमने सूत में फूट अप कर दिया, नॉर्मल तबरावर डवलू बी, इंटो एक अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दें